हेलो फ्रेंड्स, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम बात करेंगे भारत के राष्ट्र प्रमुख और भारत के प्रथम नागरिक यानी कि राष्ट्रपति के बारे में। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। राष्ट्रपति भारत का पहला नागरिक होता है। भारत का राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रधान होता है तथा देश का संवैधानिक प्रधान होता है। संघ की कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में ही निहित होती हैं। राष्ट्रपति संसद का भी अभिन्न अंग होता है। वर्तमान में भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं। इनके राष्ट्रपति बनने पर मुझे बहुत ही खुशी हुई थी इनके नाम की वजह से। वैसे ये शेड्यूल ट्राइब को बिलोंग करती हैं, लेकिन इनका नाम मुझे बहुत ही पसंद है। तो आइए आगे देखें कि जब हम राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों के बारे में बात करना शुरू करते हैं तो हमें कानून शब्द के महत्व को समझने की ज़रूरत है। अगर किसी के पास विधायी शक्तियां हैं तो इसका मतलब है कि उसके पास देश के कानून बनाने और उनका पालन करवाने का अधिकार है। उसके पास देश में प्रचलित परिस्थितियों के अनुसार नए कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति है। संविधान की रक्षा करना राष्ट्रपति का दायित्व है। वह राष्ट्र की एकता, अखंडता और एकजुटता का प्रतीक है। राष्ट्रपति को भारतीय राज्य का मुखिया, देश का पहला नागरिक और सभी भारतीय सशस्त्र बलों का कमांडर इन चीफ घोषित किया जाता है। तो अब हम बात करेंगे कि राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद यानी वो उन अनुच्छेदों के बारे में बात करेंगे जो कि राष्ट्रपति से जुड़े हुए हैं। तो इसमें सबसे पहला है अनुच्छेद बावन, जिसमें यह प्रावधान किया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन में यह व्यवस्था की गई है कि संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्तियां भारत के राष्ट्रपति में निहित होंगी। अनुच्छेद चौवन में यह निर्धारित किया गया है कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन-कौन शामिल होगा, यानी वो कौन लोग होंगे जो वोट देकर राष्ट्रपति का चुनाव करेंगे। अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित पद्धति का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति के कार्यकाल से संबंधित जानकारी प्रदान की गई है। राष्ट्रपति की योग्यता देख लेते हैं कि आपके अंदर अगर कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति बनना चाहता है तो चुनाव लड़ना चाहता है तो उसके लिए क्या योग्यताएं हैं, क्या योग्यताएं होना ज़रूरी है। तो भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए किसी भी व्यक्ति में निम्नलिखित योग्यताएं होना जरूरी है। अच्छा देखिए, अगर आप में से कभी कोई राष्ट्रपति बन जाएगा भविष्य में, अब फ्यूचर तो कोई नहीं जानता है, बहुत लोग देख भी रहे हैं, तो आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप राष्ट्रपति बन गए हैं। तो देखते हैं कि क्या योग्यताएं होनी ज़रूरी हैं।
भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए भारतीय नागरिक होना ज़रूरी है। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष की आयु पूरी होनी ज़रूरी है। राष्ट्रपति की अन्य योग्यताएँ यह हैं कि व्यक्ति लोकसभा का सदस्य बनने की अपनी सभी योग्यताएँ पूरी करता हो, यानी कि वो लोकसभा का सदस्य बनने की सभी शर्तों को पूरा कर रहा हो, ये भी राष्ट्रपति बनने की आवश्यक योग्यता है। चुनाव के समय किसी भी प्रकार का लाभ का पद धारण नहीं करता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति या मंत्री परिषद का सदस्य, ये वो पद हैं जिन्हें कि लाभ का पद नहीं माना जाता है, यानी अगर वो इन पदों पर है तब वो राष्ट्रपति बन सकता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन, इसकी क्या प्रक्रिया है, आइए देखते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो भारत एक गणतंत्र देश है, इसीलिए यहाँ पर देश के प्रमुख औपचारिक पद के लिए चुनाव होता है। तो देखो, जो गणतंत्र, गणतंत्र का मतलब जो जनता के द्वारा जो है चलता है, ऐसा तंत्र। गण मतलब पब्लिक, आम जनता। तो क्योंकि ये गणतंत्र है तो जो राष्ट्र का प्रमुख होगा वो चुनाव द्वारा चुना जाता है, जबकि अगर गणतंत्र नहीं होगा तो क्या होगा कि फिर जो है ये जन्म के आधार पर, जैसे आप देखेंगे कि इंग्लैंड में इंग्लैंड की क्वीन है और अभी उनकी डेथ हुई तो अब उनके बेटे हैं चार्ल्स, तो वो वहाँ के जो है प्रमुख बन गए हैं। तो ये वो सिस्टम है। अपने यहाँ गणतंत्र है तो चुनाव के द्वारा चुना जाता है। अनुच्छेद 55 के अनुसार राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए समानुपातिक प्रतिनिधित्व वाली एकल संक्रमणीय मत पद्धति का प्रयोग किया जाता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है, अर्थात राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में राज्यसभा और लोकसभा के तथा सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो है वोट करते हैं। तो देखिए इसमें कौन-कौन वोट देता है। पहला तो ये है कि राज्यसभा, जिसे कि ऊपरी सदन कहते हैं, और दूसरा लोकसभा, और साथ ही साथ हर एक राज्य जैसे यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, इस तरह सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, यानी वो सदस्य जो चुनाव जीत कर आए हैं, ठीक, ये सारे लोग वोट देते हैं। सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो राष्ट्रपति के चुनाव में सांसद और विधायक हिस्सा लेते हैं, लेकिन वो विधायक जो चुनाव जीत कर आते हैं, ये नहीं कि जो कुछ मनोनीत सदस्य भी होते हैं जिनको जो है सदस्यता दी जाती है, तो वो नहीं जो है वोट दे सकते, केवल चुनाव जीत कर आए हुए लोग ही वोट दे सकते हैं। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के 50 सदस्य प्रस्तावक तथा 50 सदस्य अनुमोदक होने चाहिए। यानी कि अगर किसी राष्ट्र के राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव लड़ना है, यानी अगर किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ना है तो कम से कम 100 व्यक्तियों का उसके पक्ष में होना ज़रूरी है, तभी तो 50 प्रस्तावक होंगे और 50 जो है अनुमोदक होंगे।
भारत के संविधान में राष्ट्रपति कितनी बार निर्वाचित हो सकता है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती। अर्थात कोई भी व्यक्ति कितनी भी बार राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ सकता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी भी प्रकार के विवाद से संबंधित सुनवाई सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही की जाती है। यानी कि अगर कोई विवाद हो गया तो उसका निपटारा कहाँ पर होगा? सुप्रीम कोर्ट में होगा। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। राष्ट्रपति के पद त्यागने से पहले ही चुनाव आयोग नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव आयोजित करवा देता है। भारत के राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाता है तथा राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को देता है। देखिए, ये बहुत जो है आप याद रखिएगा, आमतौर पे लोग भूल जाते हैं कि भले ही शपथ जो है कौन दिलाता है, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, लेकिन राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे देता है? उपराष्ट्रपति को देता है। राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते देख लेते हैं। इसे तो पढ़ के हमें तो भाई बड़ा अच्छा लगता है कि भारत के राष्ट्रपति का जो मासिक वेतन है वो पाँच लाख रुपए प्रति माह है और इस पर कोई टैक्स भी नहीं लगता है। ये भी सोच लीजिए कि पाँच लाख हैं तो पूरे के पूरे पाँच लाख इनको मिल जाते हैं। और राष्ट्रपति के लिए नौ लाख वार्षिक पेंशन का उल्लेख किया गया है, यानी उन्हें पेंशन में हर साल नौ लाख रुपए मिलते हैं। भारत के राष्ट्रपति के अधिकार क्या हैं? भारत के राष्ट्रपति के पास बहुत सारे अधिकार हैं, लेकिन अगर सच्चाई देखी जाए तो राष्ट्रपति की शक्तियों का प्रयोग केंद्रीय मंत्रिपरिषद के अनुसार ही होता है। यानी राष्ट्रपति अपने मन से कुछ नहीं करता, बल्कि मंत्रिपरिषद उसको जो भी सलाह देती है वही वो करता है, उसकी सलाह के अनुसार ही चलता है। तो राष्ट्रपति की नियुक्ति संबंधी अधिकार को पहले हम डिस्कस करेंगे। भारत के राष्ट्रपति के पास नियुक्तियों का अधिकार होता है, यानी कि भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री की सलाह से मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति करता है। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। राष्ट्रपति भारत के सभी राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति भी करता है। भारत का राष्ट्रपति नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त, भारत के महान्यायवादी, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य, वित्त आयोग, भाषा आयोग, पिछड़ा वर्ग आयोग, अल्पसंख्यक आयोग तथा अन्य सभी प्रकार की नियुक्तियाँ राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों को देखेंगे अब हम कि राष्ट्रपति के पास कौन-कौन सी विधायी शक्तियाँ होती हैं। तो भारत का राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है। संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। यानी राष्ट्रपति को लोकसभा और राज्यसभा से के साथ मिलाने पर ही संसद बनती है, ठीक। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत पूछा जाता है कि निम्न में से कौन-कौन जो है संसद के अंग हैं। तो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीन संसद के अंग हैं। राष्ट्रपति के पास संसद के सत्र को आहूत करने, संसद के सत्र को समाप्त करने तथा लोकसभा भंग करने का अधिकार होता है।
राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन में अपना भाषण दे सकता है, जिसे अभिभाषण कहते हैं, और संसद द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के सहमति के बाद ही कानून का रूप लेता है। यानी अगर संसद ने कोई कानून के रूप में विधेयक पारित भी किया है और राष्ट्रपति उसको सहमति ना दे तो वो कानून नहीं बन पाता है। संसद में धन विधेयक प्रस्तुत करने से पहले राष्ट्रपति की सहमति लेना अति आवश्यक होता है। राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, यानी लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक। राष्ट्रपति के पास राज्यसभा में बारह सदस्यों के मनोनयन का अधिकार होता है, यानी वो किन्हीं भी बारह सदस्यों को वहाँ पर जो है राज्यसभा में भेज सकता है। यह सभी सदस्य विभिन्न क्षेत्रों से, जैसे कला, साहित्य, पत्रकारिता और सामाजिक कार्य में अच्छे काम करने वाले व्यक्ति होते हैं। अध्यादेश जारी करने की राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में अब हम डिस्कस करेंगे। तो जब संसद का कोई सत्र नहीं चल रहा होता है और देश में किसी कानून को लागू करने की आवश्यकता हो तो राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। ये अनुच्छेद 123 आप ज़रूर याद रखिएगा। तो ये जो है अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश किसी भी सामान्य कानून की तरह ही काम करता है, लेकिन जब संसद का सत्र शुरू होता है तो उसके छः सप्ताह के अंदर उस अध्यादेश को संसद में पारित करना होता है, अन्यथा अध्यादेश आगे लागू नहीं हो सकता। सेना से संबंधित राष्ट्रपति की शक्तियाँ क्या हैं? ये कि राष्ट्रपति भारत के सभी अन्य संगठनों का सर्वोच्च कमांडर होता है, यानी कि आर्मी, सेना से जुड़े हुए जितने भी संगठन हैं उनका वो सर्वोच्च कमांडर होता है। और क्षमादान की शक्ति भी राष्ट्रपति के पास होती है। क्या है ये क्षमादान की शक्ति? कि क्षमादान की शक्तियाँ राष्ट्रपति की प्रमुख शक्तियों में से एक हैं। इस शक्ति का प्रयोग करके राष्ट्रपति किसी भी व्यक्ति की सज़ा को माफ़ कर सकता है, उसे कम कर सकता है या सज़ा के प्रकार को बदल सकता है। राष्ट्रपति की क्षमादान से संबंधित शक्तियों का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत किया गया है। इसके अलावा राष्ट्रपति के पास वीटो पावर भी होती है। कैसी कैसी वीटो पावर होती है, आइए देखें कि भारत के राष्ट्रपति को संसद द्वारा पारित विधेयक को जो है निषेधाधिकार करने का अधिकार इतना प्रभावशाली नहीं है जितना कि अमेरिका में। देखो, अमेरिका में क्या होता है कि राष्ट्रपति ही चुनाव लड़के जीत के आता है, जैसे डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो बाइडन हैं, तो वो खुद चुनाव जीत कर आते हैं, तो उनके पास बहुत जो है ज़्यादा वीटो का पावर बहुत अच्छा होता है कि वो किसी भी चीज़ को मना कर सकते हैं, बहुत पावरफुल राष्ट्रपति होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख है और असली पावर लेकिन जो है प्रधानमंत्री के पास होती है। उसके बावजूद राष्ट्रपति के पास वीटो का अधिकार है। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं कि कौन सा जो है कौन कौन से वीटो हैं। तो पहला है आत्यंतिक वीटो, जो कि ज़्यादा कॉमन है कि अल्टीमेट वीटो। तो क्या है ये?
जब कभी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होती है कि किसी सरकारी विधेयक को संसद द्वारा पारित कर दिया गया एवं राष्ट्रपति की अनुमति मिलने के पूर्व ही सरकार किसी कारणवश भंग हो गई तथा नई सरकार ने उसे रद्द करने की सिफारिश कर दी तो राष्ट्रपति अगर उक्त विधेयक को पारित करना आवश्यक समझे तो उस पर वीटो कर सकता है। दूसरा है निलंबनकारी वीटो, यानी कि राष्ट्रपति इसका प्रयोग संसद द्वारा पारित विधेयक को एक बार पुनर्विचार करने के लिए भेज सकता है। यानी कि निलंबनकारी वीटो क्या है कि एक बार अगर जो है संसद ने पारित करके भेजा भी राष्ट्रपति के पास तो राष्ट्रपति उसे वापस लौटा लौटा सकता है कि आप एक बार फिर से इस पर सोच लीजिए कि क्या ये सही है कि नहीं है। तो इसे बोलते हैं सस्पेंशन वीटो या निलंबनकारी वीटो। तीसरा है जेबी वीटो। जेबी वीटो क्या है? जब राष्ट्रपति संसद द्वारा पारित विधेयक को न तो पुनर्विचार के लिए वापस भेजता है और न ही उस पर अनुमति देता है, तो इसको क्या कहेंगे? अनुमति भी नहीं दे रहा है और उसको वापस भी नहीं भेज रहा है, तो इस स्थिति में विधेयक राष्ट्रपति की जेब में ही पड़ा रहता है, यानी उस पर कोई डिसीजन ही नहीं हो रहा है, और उसे कहते हैं जेबी वीटो। इस वीटो का प्रथम प्रयोग 1986 ईस्वी में संसद द्वारा पारित भारतीय डाक संशोधन विधेयक 1986 पर हुआ, जब तत्कालीन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह मीणा ने इस पर अनुमति दी नहीं और मतलब इस पर अनुमति नहीं दी। और असल में हुआ क्या था कि राजीव गांधी जो है उस समय प्रधानमंत्री बन गए थे और उनके ही समय में जो है ये डाकघर वाला अधिनियम जो है भारतीय डाक संशोधन विधेयक ये पारित हुआ था, ज्ञानी जैल सिंह के पास पहुंचा था और ज्ञानी जैल सिंह ने उस पर कभी कोई डिसीजन लिया ही नहीं। तो आज तक जो है वो उनकी जेब में ही, मतलब राष्ट्रपति ने डिसीजन लिया ही नहीं तो वो पारित हुआ ही नहीं। आप जानते हैं कि जब तक राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर न करे तो वो कानून नहीं बनता है, तो अभी भी ये राष्ट्रपति की जेब में पड़ा हुआ है। राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ। भारत के राष्ट्रपति के पास संविधान के भाग 18 के अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के बीच में आपातकाल से संबंधित शक्तियों का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या है कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह लेकर विभिन्न स्थितियों में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। यह विभिन्न स्थितियां जैसे कि युद्ध, आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत भारत के अभी तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में चीन के युद्ध के समय, दूसरी बार 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय तथा तीसरी बार 1975 में आंतरिक अशांति के कारण इंदिरा गांधी के समय राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन।
संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत प्रावधान किया गया है कि किसी भी राज्य में संवैधानिक तंत्र के विफल होने के कारण वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग बहुत बार हो चुका है। जब राज्य में किसी भी एक दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है और मुख्यमंत्री के कई दावेदार होते हैं, उस समय केंद्र सरकार राष्ट्रपति शासन लागू कर सकती है। तीसरा है अनुच्छेद 360। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई है, जिसके अनुसार देश में राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। भारत में अभी तक एक बार भी वित्तीय आपातकाल की घोषणा नहीं की गई है। तो दोस्तों, ये थे भारत के राष्ट्रपति। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.